नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है यास साइकलोन की वजह से फुर्वी राजियों पर खत्रा बढ़ गया साइकलोन यास का बंगार ओडिसा में खासा असर देखने को मिल रहा लेकिन पड़ोसी राजियों को लेकर भी मौसम विफार ने बारिश और आंधी तूफान का अनुमान लगाया यूपी बिहार जारखन में भी साइकलोन यास की वजह से तेज बारिश हो सकती है साइकलोन यास का लैंडफॉल भले ही ओडिसा में हुआ लेकिन बिहार और जारखन समित कई राजियों में इसका असर दिखेगा मौसम विज्यानिक आरके जना मनी के मुताबिक साइकलोन ने बालेशवर के दक्षिन में लैंडफॉल किया यह अब जारखन की ओर बढ़ रहा जारखन में रेड अलर्ट जारी वह बुद्वार शाम से ही बारिश शुरू हो जाएगा इसके साथ ही दक्षिन बिहार में और दक्षिन पूर्व यूपी में ये सिस्टम जाएगा 27 और 28 तारीक को उत्तर बिहार और पूर्वी यूपी में जाकर के खत्म होगा उनने कहा कि बारिश का असर तो बहुत सारे जिलों में होगा लेकिन हवा का जो आकलन अभी है वो सौ किलोमीटर के आसपास है ये कितने जिलों में अपना असर दिखाएगा उसको देखना होगा बिहार को लेकर मौसम विभाग की ओर से चेतावनी जारी की गई है पटना समेट 26 जिलों में भारी बारिश की आशंका है करीब 160 मिलिमीटर तक बारिश हो सकती है यानि विहार में भी चक्रबात यास अपना बड़ा असर दिखा रहा इसके अलावा जारखन में भी इस साइकलोन का असर देखा जा रहा मौसम विभाग ने पहले ही यहां के लिए चेतावनी जारी की थी अब 20 मई के सुभा से ही यहां मौसम ने करवट लिए जारखन में कोलहान खूंटी, सिंडेगा, रांची के आसपास तेज बारिश, तूफान आने की चेतावनी जारी की गई इस खबर में फिलाल इतना है, तमाम अपडेट्स के लिए बने रही वन इंडिया हिंदी के साथ